हेलो फ्रेंस कैसे हैं आप उमीद करते हैं अच्छे होंगे चलो आप वीडियो देखें बाकी रियक्शन वीडियो के बाद में हो यूएस के 40th प्रेसिडेंट रोनल्ल रीगन के काउंसलर ने का था कि भाई जो 21st सेंचुरी है ये इंडिया की सेंचुरी होगी इंडिया is going to be the biggest economy in the world लेकिन उस टाइम पर ये statement किसी ने seriously नहीं लिया था लेकिन आज की टाइम पर देखो तो लगता है कि भाई ये बात genuinely सच हो सकती है भारत already दुनिया की one of the largest economies में गिना जाता है और आज की टाइम जहां almost सारी countries की जो economic growth है वो डगमगा रही है भारत वहाँ पर 6-7% की growth से आगे बढ़ रहा है इस देश में कोई change नहीं आ सकता हमारी growth तो बिल्कुल ही zero है तो आज के इस वीडियो में मैंने decide करा है कि आपको इन सारी बातों का एक flip side दिखाया जाए इन सारे लोगों तक आप ये वीडियो जरूर पहुंचाना क्योंकि भारत में last 1-2 decade में जो magical achievement हुए है उन पर इस वीडियो में बात की जाएगी और मैं इस सारे facts जो लाया हूँ international organization जैसे World Bank, WHO, UN और भारत की खुद की government के data sources से लिए मैं अपनी तरफ से कोई जोड के नहीं बता रहा हूँ तो एफ वीडियो अच्छे से देखना और आगे share जरूर करना भारते economy अगले साथ साल में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी economy बनने के लिए तैयार है This is India, after 75 years we have arrived at this situation भारत दस प्रिलिन डॉलर की आर्थवस्था को चूने की शंता रखता है The Indian economy may be on a faster growth path than previously estimated It will not be a surprise if the GDP growth of last year comes slightly above 7% सबसे पहली analysis है infrastructure के ऊपर 1991 में जब policy change हुए थे तो उसके बाद भारत में जो industries में directly या indirectly foreign investment आने लगा उसकी वज़ा से भारत industrial sector और infrastructure के मामले में one of the highest spender बन गया भारत की public private partnership के model का भी इस बात में बड़ा major contribution रहा है कि हमारी government कितना infrastructure पर focus कर पाती है इस model के जरीए जो government पे workload था वो कम हुआ और लोगों की quality of life भी improve हुई है अगर आप पिछरी एक decade में देखें भारत ने national highway की length में 50% से ज़ादा increase दिखाया है November 2022 तक भारत में कुल 144,000 km के national highway मौजूद थे recent union budget में अगर देखें government of India ने ministry of road and transportation को 2.7 लाक करोड रुपए लोकेट करें जिससे आने वाले सालों में भी लगता है कि इंफरस्ट्रक्चर में काफी काम होने वाला है अगर आप railway में भी देखें तो भले railway कितनी slow जिस पर हम बात कर चुके हैं western और eastern dedicated freight corridor बन रहे हैं January 2030 तक construction 60% complete है over the years railway tracks में electrification किया गया अब तक 85% tracks electrified है aviation sector देख लो tourism economic development में इनका बड़ा critical रोल होता है देश में airport का number कितनी तेजी से increase हो रहा है ये बात आप सिरफ एक data point से समाच सकते हो last 8 सालों में nearly हर साल 10 नए airport एड़ किये गए हैं इससे भारत में पिछले 10 सालों में airport का number double हो के 148 पहुँच चुका 2024 तक ये 200 पहुच आएगा infrastructure strong होने से न सिरफ public को फाइदा नहीं होता बलकि overall जो businesses हैं उनकी supply chain improve होती और इसी वज़े से logistics performance को लोग track करते हैं इंडेक्स में हम already 38th position पर पहुच चुके हैं जिससे अंदाजा लगाए जा सकता है कि infrastructure के माबले में कितनी तेजी से improve कर रहे हैं अब बात करते हैं digitization की ये image देखो over the years भारत में जो smartphone का number है जितनी तेजी से वो बढ़ रहा है उतनी ही तेजी से data का cost कम हो रहा है और ये एक perfect marriage है देश में digitization increase करने के लिए बहुत जरूरी marriage आज के time data rates के एसाफ से देखें भारत दुनिया में 5th cheapest country है आज भारत में 759 million internet users है US में total जितने लोग रहते हैं उससे double हमारे देश में internet users है कोई भी बाहर का media house या leader हमारे बारे में फालतू बोलता है तो social media पर उसको तुरंत fact check करने के लिए सारे भारती आ जाता जैसे कुछ दिन पहले ही जब Ukrainian Defense Ministry ने मा का एक distorted image tweet किया था तो Ukraine को online इतना backlash मिला कि उन्हें apologize करना पड़ा यह चीजे ना थोड़ी जरूरी होती है एक चीज आप notice करते हो कि पूरी दुनिया में जो अमेरिका है उसका culture बड़ा superior माना जाता है उसको एक elevated perception से लोग देखते हैं और इसका एक reason है कि जो उनकी movies हैं, songs हैं, pop culture हैं इनकी पूरी दुनिया में बड़ी fan following है सेम चीज जपैन और कोरिया भी follow करते हैं अपना soft influence बढ़ाने के लिए जैसे वो anime, k-pop, k-drama इस सब को आगे project करते हैं अपने culture को promote करने के लिए अब यह चीजे धीरे धीरे भारत के साथ भी देखने को मिलती हैं अब देखते हो कि आजकर बड़े विदेशी vlogger आते हैं यहां के पानी पूरी खाते हैं और vlog बनाते हैं अपने यहां की movies के trailer तक पे reaction करते हैं यहां के गाने लगा के reel पे नाशते हैं क्योंकि उन्हें भी पता है कि views यहीं से आने वाले हैं इस huge online presence है भारत की soft power धीरे धीरे बढ़ रही है वहीं इसके साथ digital literacy भी बढ़ रही है लोग किसी भी topic पर अपना opinion easily share कर सकते हैं और informed हो सकते हैं legacy media की जो कचरा journalism है उसको भी expose कर सकते हैं और देश के लोगों के लिए information एक काफी powerful tool है जो कि अब और ज़्यादा accessible होता जा रहा है online education में भारत के लोग काफी आगें वैसे total online users के हिसाब से 1.3 करोड लोगों के साथ US के बाद भारत second number पर आता है online education के perspective से इसी online learning में एक trend काफी ज़्यादा popular है और वो है English सीखने का लेकिन English के साथ एक myth जुड़ा हुआ है कि भाया fluent English सीखना काफी मुश्किल काम है actually बताऊं तो ये उतना मुश्किल नहीं है लेकिन इसको सीखने का एक proper तरीका होता है सिर्फ बुक पढ़के या वीडियो देख के आप नहीं कर सकते हैं आपको उन लोगों के साथ प्रैक्टिस करनी पड़ेगी जिनने English आती हो अगर आपके आसपास कोई ऐसा नहीं है जिसके साथ आप प्रैक्टिस कर सकते हैं तो आप online ये काम बड़े इसली कर सकते हैं इसमें आपको हेल्प करेंगे हमारे सेग्मेंट स्पॉंसर कैंबली कैंबली एक अकेला ऐसा प्लैटफॉर्म है जहां पर प्राइवेट और ग्रूप क्लासेस मिलती हैं जहां पर बीस हजार से जादा ट्यूटर्स हैं जो की नेटिव इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रेज ज अगर आपको भी इंग्लिश का डर खतम करना और इंग्लिश बोलनी है तो यह आपके लिए एकदम पर्फेक्ट सल्यूशन हो सकता है और सबसे बेस्ट पार्ट यह है कि आप कैंबली की ट्राइल क्लास सिरफ नौ रूपय में बुक कर सकते हो और इसमें आपको अपने पसं अगला पॉइंट है क्वालिटी ओफ लाइफ इस वाले पॉइंट के अंदर में आपको गरीबी बिजली पानी सफाई इंफेंट मॉर्टेलिटी जैसे कई सारी इंपॉर्टेंट एसपेक्ट से जोड़े डेटा पॉइंट दिखाऊंगा इसके सोर्सेस वर्ड बैंक और य लाइफ एक्सपेक्टेंसी 59 एर्स हुआ करती थी इन डेकेट के बाद वह सतर साल पर पहुंच चुकी और इसका में रीजन है कि ओवर द इयर्स भारत में जो पॉलिटी ओफ लाइफ है वो इंप्रूव होई है पिछले कुछ डेकेट में हमारी जो पर कैपिटा इंकम है व भारत में करीबन 124 मिलियन एक्स्ट्रीम पावर्टी में रहने वाले लोग थे लेकिन 2022 में यह नंबर सिर्फ 15 मिलियन था इस कैलकुलेशन के हिसाब से भारत में हर एक मिनट में एवरेज 44 लोग एक्स्ट्रीम पावर्टी से मुक्त हो रहे है और अब आप यह वाला मैप इसमें जो कंट्री के कलर्स हैं वो की नेरिया में कितने परसेंट के घरों में टाप वाटर पहुंचाए यह दिखाता है यह नंबर ऑगस्ट 2019 का है जब भारत में जल जीवन मिशन नहीं था उसकी लांच होने के बाद यही सेम मैप अब ऐसा दिखता है इसमें जो इंप्र 2014 से 2017 के बीच में भारती घरों में जो ट्वालिट्स का नंबर है वो कितनी तेजी से इस मैप के जरिए इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है वही इलेक्ट्रिसिटी कवरेज की अगर बात करें तो नैशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की मार्श टॉंटी टू का डेटा बताता है क अब भारत में 97 घरों में एलेक्ट्रिसिटी मौजूद है यह 2000 में भारत के अंदर एक हजार बच्चे पैदा होते थे तो 66 इंफैंट्स की डेथ हो जाती थी यह नंबर 2015 में घटकर 38 पहुँच चुका है जो अपने आप में एक मेजर अचीवमेंट कही जा सकती है अगला हमारे future से related है आज भारत globally renewable energy installed capacity के मामले में 4th position पर आता है और 2014 से अब तक हमने 128% का increase किया है पिछले 9 सालों में भारत के अंदर solar energy की जो capacity है वो 24 गुना बढ़ गई है और इसकी वज़ा से आज हम solar से 66 gigawatt energy produce कर रहे हैं इसके लावब wind और hydropower में भी हमने काफी तरक्की करी और इसकी installed capacity भी 43 और 47 gigawatt के around पहुँच चुकी है आज जब पूरी दुनिया renewable की तरफ देख रही है तब हम बड़े steps उठा कर इसमें leader बनने के पूरे effort कर रहे हैं overall हम दुनिया में third largest energy consumer है तो इसलिए जरूरी है कि हमें इसमें leader बनना पड़ेगा अगला point है economy growth अब शायर हो जाओगे सुनकर बट बहुत सालों पहले भारत world GDP में almost one third share contribute करता था फिर हम पर बहुत सारे attack हुए loot part होई और कई decades के बाद हमारी GDP श्रिंग करती चली गई आज के सिरफ 20 साल पहले हम दुनिया की top 10 largest economies में भी नहीं आते थे 2023 में हम already fifth largest economy बन चुके और projections के according इसी decade में हम Germany और Japan को पीछे छोड़के third largest economy भी बनने वाले हैं और यही reports बताती हैं कि अगले 25 years में हम US को भी पीछे छोड़के चाइना के बाद second largest economy भी बन जाएंगे अगर आप देखें GDP continuously 6-7% की हिसाब से जो ग्रो कर ही रही है unlike many other countries भारत की जो यह growth है वो local economic sector पर जाधा dependent है on the other hand हमने अभी तक हमारे देश में पूरी तरह से जो industrialization है वो भी नहीं देखा है तो देश के एक major population ऐसी है जो अभी भी इस growth का हिस्सा बनना बाकी है तो overall population की बात कर लेते हैं भारत में जो median age है वो 20 साल है यानि कि 34% population 20 साल से कम है यानि हमारे पास एक major young force मौजूद है और आने वाले सालों में यह सारे लोग workforce का हिस्सा बनेंगे पूरी दुनिया में जब लोग संकट की गड़ी से जूज रहे हैं कि लोग नहीं मौजूद हैं लोग बूले होते जा रहे हैं एवरेज जेज भढ़ती जा रही हैं भारत उस future के लिए बिलकुल तयार है Bloomberg की report बताती की UK, US जैसी countries में recession में जाने की probability 75%, 65% है और इसी same report में भारत के recession में जाने की possibility 0% है अगली बात करते हैं investment की, दुनिया की तमाम बड़ी बड़ी companies का कुछ ना कुछ रिष्टा नाता चाइना के साथ जुड़ा ही रहता है और भारत भी अब इसी foreign investment को अपनी तरफ attract करने की कोशिस कर रहा है और कुछ हद तक इसका नतीजा हमने पिछले quarter में देखा है भारत की economy growth पहली बार चाइना से जादा हुई है Apple, Boeing, FedEx जैसी बड़ी-बड़ी companies भारत में आ चुकी हैं और आने वाले सालों में चाइना से relocate करने की बात कर रहे हैं और ये US-China की tension के चलते वो companies जो अभी तक चाइना में manufacturing करती थी वो China plus one strategy follow कर रहे हैं चाइना के साथ साथ अपनी manufacturing एक और country में shift कर रहे हैं ऐसे में companies एशिया की अलग-अलग countries में भी shift हो रहे हैं जिसमें भारत का नाम भी उपर list में आता है साल 2000 से 2022 तक भारत में FDI 20 times increase हुआ है और इसी दोरान में जो total FDI 871 billion dollar का आया है और भारत दुनिया के top 7 global FDI destination में पहुच चुका है इसके इलावा जो भारत की friendly countries हैं जैसे की Japan, UAE, US, Germany, France ये सब भी यहां पर invest कर रहे हैं अगले पास सलों में अकेले Japan यहां पर 42 billion dollar का investment करने वाला है अगला पॉइंट है जियो पॉलिटिक्स मुझे बता है आप लोगों को यह पॉइंट सबसे ज्यादा इंट्रेस्टिंग लगेगा अभी दुनिया में देखो तो तो रशिया चाइना लेड एक Eastern Pole दिखता है और वहीं US-led Western Pole दिखता है आज भारत जो है वो अपनी foreign policies अपने लिए और अपने हिसाब से decide करता है किसी दूसरे force के influence में नहीं चलता है इसका सबसे बड़ा example आपको रशिया यूकरीन war में दिखा होगा इस war में भारत दुनिया में एक मातर हैसी country है जिससे दोनों parties equally contact में हैं और continuously help की उमीद भी रखते हैं यह हमारी independent foreign policy का ही कमाल है कि वार में लड़ रहे हैं दोनों side में एक side हमें अपना ally बताता है और दूसरे side के लोग हमें विशुगरू बताते हैं यह थे वो 7 reasons जो मैंने आपको proper fact के चलते बताएं जिससे दिखता है कि भारत एक completely transformed nation नजर आता है लेकिन यह mention करना बहुत जरूरी है कि हमने different sector में बहुत तरक्की कर ली लेकिन यह सफर अभी बस शुरू हो रहा है अभी भी देश के अंदर inefficient education system है, corruption है, youth में adequate skills की कमी है, pollution हच से जादा है, communal और ethical tensions भी है, border पर चाइना और पाकिस्तान के साथ भी हमारा तनाव बढ़ता जा रहा है trade deficit बढ़ रहा है और इसके अलावा और भी कई सारे issues हैं जिनको properly address करना है लेकिन भारत एक ऐसा देश है जो अपनी कमियों से मुह नहीं चुपाता, भागता नहीं है, उन कमियों को ढूंड कर उनके solution की खोज करता है लेकिन आजकल मैं देखता हूँ एक पूरी generation ऐसी खड़ी हो रही जिसके दिमाग में डाल दिया गया है के रहे इस देश का कुछ नहीं हो सकता, यह देश तो बेकार है, यहां क्या ग्रोथ होगी और ऐसे लोगों के लिए ये वीडियो बेहत जरूरी है, उन तक ये वीडियो जरूर पहुचाईए और आपको ये वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में बताईए मैं आपसे मिनूँगा अगले वीडियो में किसी ने टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपने धान रखिए, जैहिंद वंदे मात्रम के बाद है वो तो पीछे हो इन होने वाले हैं जर्मनी और फ्रांस की बात कर लें हम लेकर ने इस टाइम जो सबसे शौकिंग न्यूद है ना यार वो कमाल की है कि सिर्फ और सिर्फ बीस साल का इंतदार है, मैं तो हरान हूं यार, कोविड में देखने हैं पूरे वर्ल के इपसिए तो बहुत ज्यादा क्या करते हैं ट्रंगल करते हैं नदर आये लेके इंडिया कॉमने कि समय में यह नहीं देखा कर घार भáई इंडिया डौन हो रहा है या इंडिया डॉन हो गया तो जिसकी वजह से जिसकी वजह से यार यह दर्शाता है कि इंडिया की एकॉनमी कितनी स्ट्रॉंग है इंडिया की एकॉनमी सबसे बड़े मसले को सबसे बड़े परिशाने को बड़ी असानी से जील लेती है जिसकी वजह से इंडिया आगे जा रहा है और इंडिया के जो पी एम हैं जो इंडिया की क्या कहते हैं सियासदान हैं बड़ा अच्छा काम का रहे हैं तो बाकि आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो के बारे में जरूर राय और इस तरह की मजीज़ वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जो जुरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लादमी शेयर करें मिलते हैं अगली वीडियो में अपना ख्यार के गाओ केजिए लाफिस झाल झाल जां झाल झाल झाल